मूवी की स्टार्टिंग में हमें एक फोन रिंग होते हुए दिखाया जाता है जो कि एनरिक नाम के एक प्रीस्ट के लिए होता है, जो कि जंगल के बीचों बीच एक पुराने घर में रहा करता था। उस कॉल में एनरिक को किसी बॉक्स को डिलीवर करने को कहा जाता है और ये भी बोला जाता है कि ये आखिरी ट्रिप है और इससे हमको ये मालूम चलता है कि एनरिक ये काम पहले भी कर चुका है। आगे वो बेसमेंट में जाता है और उस बॉक्स को निकालता है जिसके अंदर बहुत सारी चीजें लगी हुई होती हैं। वो इस बॉक्स को लेके वहां से निकल जाता है। दूसरी तरफ हम एक माँ बेटे कसीलिया और मार्टिन को देखते हैं जो कि रास्ते में कहीं जा रहे होते हैं। आगे उसी रास्ते में कसीलिया को एक लड़की दिखाई देती है जिसकी गाड़ी खराब हो गई थी और वो उससे मदद मांग रही होती है। कसीलिया अब जैसे ही उसे देखने के लिए पीछे मुड़ती है तो वो सामने आ रहे एनरिक की गाड़ी को नहीं देख पाती और उसकी गाड़ी से टकरा जाती है। एक्सीडेंट काफी भयानक होता है और सीन यहीं पर कट हो जाता है। फिर हम तीन दिन के बाद का सीन देखते हैं जहां पर कसेलिया एक बेसमेंट में पड़ी हुई थी और उसके साथ में मार्टिन भी नहीं होता और उसको कुछ भी याद नहीं था। कसीलिया यहाँ से बाहर भागती है तो वो उसी जंगल में होती है जिस जंगल में एनरिक का घर होता है। वो भागकर एक घर पर पहुंचती है जहां पर एक बूढ़े कपल रहा करते थे जो कि उसको हॉस्पिटल में एडमिट भी कराते हैं। अब आगे हमको एनरिक को दिखाया जाता है जिसे भी होश आता है और उसके सामने एक लड़की पड़ी होती है और ये लड़की वही थी जो कि कसीलिया से लिफ्ट मांग रही थी। उस लड़की को काफी चोट लगी थी और वो हिल भी नहीं पा रही होती। और एनरिक जैसे ही उसके पास में जाता है वो एक्साइटमेंट से उसको देखकर चिल्लाने लगता है और कहता है कि ये खून उसका नहीं है, यानी कि वो समझ गया था उस लड़की के साथ में कुछ ना कुछ गड़बड़ है। फिर एनरिक उस लड़की को लेकर कहीं चला जाता है, जिसके बाद हमें हॉस्पिटल में कसीलिया दिखाई जाती है जहां पर उसका एक्स हस्बैंड फर्नांडो आता है। वो कसीलिया से मार्टिन के बारे में पूछता है लेकिन उसे कुछ भी याद नहीं होता, जिसके बाद में वो उस पर चिल्लाता है तो वो डर जाती है। कसीलिया को मार्टिन के विजन्स आने लगते हैं जो कि रेड जैकेट पहन रखा होता है और वो बार बार दरवाजे के पीछे छुप रहा था। कसीलिया को कुछ भी समझ में नहीं आता और कुछ याद भी नहीं आता। वो इसके बारे में डॉक्टर हर्नन से बात करती है लेकिन डॉक्टर उसे सिर्फ कुछ मेडिसिन सजेस्ट करता है जिससे कि उसको रेस्ट मिलेगा और उसकी याददाश्त वापस आ जाएगी। तभी कसीलिया से मिलने के लिए एक पुलिस ऑफिसर वेंचुरा आते हैं और उनसे हमें काफी इंटरेस्टिंग बात पता चलती है। पुलिस को कसीलिया के साथ साथ सिर्फ एक और गाड़ी मिली थी जो कि उस लड़की की थी जो कि लिफ्ट मांग रही थी, जिसका नाम लूसिया है। लेकिन पुलिस को एनरिक के बारे में कुछ भी नहीं पता चला, ना ही उसकी गाड़ी मिली और ना ही कुछ और। अब ऑफिसर कसेलिया से पूछताछ करना चाहते थे लेकिन वो डर कर अपने कैबिन को छोड़कर भाग जाती है और दूसरे पेशेंट के कैबिन में चली जाती है। वो पेशेंट कसेलिया को देखकर चिल्लाने लगती है और कसेलिया उसे चुप करने के चक्कर में उसे मार डालती है। जी हाँ, अब यहाँ पर उसको कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था कि उसने ये कैसे कर दिया और डर के मारे वो हॉस्पिटल से भाग जाती है। अब जब ऑफिसर वेंचुरा और डॉक्टर उस पेशेंट के पास में जाते हैं तो वहां पर बस उस पेशेंट की लाश होती है और उसका मुंह खुला हुआ था और आंखें बाहर निकली हुई थीं।
ऑफिसर को पता चल जाता है कि ये सब कसेलिया ने ही किया है और वो वहाँ से भाग गई है। कसेलिया को ढूँढने के लिए अब डॉक्टर हर्नन और ऑफिसर बाहर जाते हैं। दूसरी तरफ़ कसेलिया अपने घर पहुँच जाती है और वहाँ पर वो अपने कुछ कपड़े लेती है और कुछ पैसे ले लेती है कि उसी समय उसको फिर से विजन्स आने लगते हैं और वो पैनिक करने लगती है। अब इसी समय फर्नांडो अचानक से कसेलिया पर हमला कर देता है। वो उसका गला दबाने लगता है और उसके सर को मिरर पर मार देता है। थोड़ी देर के बाद में ऑफिसर और डॉक्टर हर्नन जब वहाँ पर आते हैं तो उनको वहाँ पर कुछ भी नहीं मिलता। बस सारी चीज़ें बिखरी हुई थी और शीशे के ऊपर खून लगा हुआ था। ये सब देखकर डॉक्टर हर्नन को टेंशन हो जाती है कि कहीं फर्नांडो ने कसेलिया के साथ में कुछ गलत तो नहीं कर दिया। जिसके बाद में हमको पता चलता है कि कसेलिया डॉक्टर हर्नन की गाड़ी में ही छुपी हुई थी, क्योंकि वो ऑफिसर से काफ़ी डरी हुई थी। उसे अपने बेटे को भी ढूंढना था, लेकिन शायद से उसकी तबीयत खराब थी तो वो डॉक्टर हर्नन से मदद मांगती है। कसेलिया डॉक्टर हर्नन को बताती है कि फर्नांडो उसको मारना चाहता है, लेकिन वो बड़ी मुश्किल से उससे जान बचाकर भागकर आई है और उसके बाद उसको क्या हुआ कुछ भी नहीं पता। डॉक्टर हर्नन उसे अपने घर लेकर जाते हैं और उसको दवाई देते हैं और उसको एक हिप्नोसिस एक्सपर्ट से मिलाने का वादा करते हैं जो कि उसकी मेमोरी वापस लाने में मदद कर सकता है और इसी उम्मीद में ये लोग रात के 12 बजे उसे मिलने का फैसला करते हैं। डॉक्टर हर्नन को यह नहीं पता था कि ऑफिसर वेंचुरा को उस पर शक हो गया है और वो उसका पीछा कर रहे हैं। अब ऑफिसर कसेलिया के बारे में डॉक्टर से पूछते हैं, लेकिन वो उसके बारे में बताने से मना कर देते हैं तो वो उसका पीछा करने लगते हैं। दूसरी तरफ़ एनरिक को दिखाया जाता है जो कि लूसिया को टॉर्चर कर रहा होता है। पहले उसे बॉक्स में बंद करता है और बाद में उसे रस्सी से बाँध देता है। ऐसा लग रहा था कि लूसिया पजेस्ड है। फिर आगे एनरिक लूसिया को हैमर से मार डालता है और केमिकल से उसकी बॉडी को जला देता है, जो कि काफ़ी खौफनाक था। दूसरी तरफ़ बारह बज चुके थे और डॉक्टर हर्नन और कसेलिया हिप्नोटिस्ट के पास पहुँच गए थे, जिसके साथ साथ वो ऑफिसर भी पीछे पीछे वहाँ पर आ जाता है और अपनी टीम को इन्फॉर्म कर देता है। अब अंदर जब हिप्नोटिस्ट कसेलिया से बात कर रहे होते हैं तो उनको पता चलता है कि कसेलिया को होली चीज़ों से तकलीफ़ हो रही है। आगे वो कसेलिया को पूरी तरह से हिप्नोटाइज कर लेते हैं और फिर ये पहुँच जाते हैं तीन दिन पहले वाले समय में। यहाँ पर हमको पता चलता है कि फर्नांडो एक अब्यूजिव इंसान है, यानी कि एक अब्यूजिव हस्बैंड है, और वो कसेलिया को धमकी देता है कि वो उसको मार्टिन से अलग कर देगा और इसलिए ही कसेलिया उससे डर कर उस दिन शहर छोड़कर जा रही होती है, जिस दिन उसका एक्सीडेंट हुआ था। और यहाँ पर हमको एक्सीडेंट के समय के इवेंट के बारे में भी पता चलता है। जब एक्सीडेंट हुआ था तब कसेलिया और मार्टिन घायल हो गए थे और एनरिक को भी कुछ चोट लगी थी, लेकिन उसे अपने से ज़्यादा उस बॉक्स की फ़िक्र थी। लेकिन एक्सीडेंट की वजह से बॉक्स खुल चुका था और खाली बॉक्स रोड पर पड़ा हुआ था। लूसिया ये सब देखकर पुलिस को कॉल करने लगती है, लेकिन तभी अचानक से ही कोई इनविजिबल पावर उसको उठाकर गाड़ी के ऊपर पटक देती है, जिसके साथ साथ मार्टिन भी वहाँ से गायब हो जाता है।
कसेलिया एनरिक से जब मदद मांगती है तो वो मदद करने से इनकार कर देता है और कहता है कि ये तुमने क्या कर दिया। लेकिन कसेलिया इन सब बातों पर ध्यान नहीं देती, क्योंकि उसको तो बस अपने बेटे की फ़िक्र थी। वो देखती है कि मार्टिन को कोई अनजान शक्ति जंगल के अंदर खींच कर ले जा रही थी। तो कसेलिया उसका पीछा करने लगती है और एक बिल्डिंग के पास में पहुँच जाती है और ये वही बिल्डिंग है जहाँ पर कसेलिया को एक्सीडेंट के बाद में होश आया था। कसेलिया को यहाँ पर वही बेसमेंट का दरवाज़ा मिलता है जो कि उसके विजन में आता था और उस दरवाजे के सामने मार्टिन का जूता पड़ा होता है। आगे दरवाजे से भयानक आवाज़ें आने लगती हैं और जैसे ही हमको पता चलता है कि आगे क्या हुआ, कसेलिया जाग जाती है और चिल्लाने लगती है और काफ़ी ज़्यादा वॉयलेंट हो जाती है। और तभी सभी लोगों को पता चल जाता है कि कसेलिया असल में पोजेस्ड हो गई है, लेकिन वो दोनों कुछ करते उससे पहले ही कसेलिया डॉक्टर हर्नन और हिप्नोटिस्ट को मार देती है। दूसरी तरफ़ ऑफिसर वेंचुरा अपनी टीम के साथ बाहर पहुँच जाते हैं और वहाँ ऑफिसर को डॉक्टर हर्नन के कार के बैक में यानी कि ट्रंक को जैसे ही वो खोलते हैं तो उनको वहाँ पर फर्नांडो की लाश मिलती है, वो भी बहुत बुरी हालत में। यानी कि हम समझ पाते हैं कि कसेलिया ने ही अपने हस्बैंड को मार दिया था उस फाइट के दौरान, जिसके बाद में डॉक्टर हर्नन और हिप्नोटिस्ट की लाश भी घर के अंदर मिलती है और उस पेशेंट को भी कसेलिया ने क्यों मारा था क्योंकि वो पजेस हो गई थी। खैर, अब ऑफिसर का शक यकीन में बदल जाता है कि कसेलिया ने ही ये मर्डर्स किए हैं, लेकिन उसको ये नहीं पता था कि कसेलिया ऐसा कर क्यों रही है। अब वो इसके बाद में उस कपल के पास में जाती है जिन्होंने उसकी मदद करी थी और वो उन दोनों को ही मार देती है, जिसके बाद में वो उसी बिल्डिंग की तरफ़ जाने लगती है जिसके अंदर वो बेसमेंट था। अब दूसरी तरफ़ एनरिक को दिखाया जाता है जिसे ये सब के बारे में पहले से ही पता था, उसे उस बॉक्स की मिस्ट्री के बारे में पता था। और दोस्तों, अब यहाँ पर खुलते हैं इस मूवी के असली पत्ते। असल में उस बॉक्स के अंदर एक डीमन कैद था जो कि उस एक्सीडेंट में आज़ाद हो गया था और उसने कसेलिया के ऊपर कब्जा कर लिया था। एनरिक लूसिया के ज़रिए भी कसेलिया को ढूंढना चाह रहा था। माइट भी उसको ये लगा था कि लूसिया पजेस्ड है, लेकिन ऐसा था नहीं। खैर, अब आगे एनरिक को जीसस क्राइस्ट की मूर्ति का सर जो होता है उनके धड़ से अलग दिखाई देता है और वो जब उसे ढूँढने जाता है तो लूसिया पीछे से आकर उस पर हमला कर देती है और एनरिक बुरी तरह से डर जाता है। लेकिन आगे हमको पता चलता है कि ये बस एक सपना था। फिर एनरिक लूसिया का सर उसके धड़ से अलग कर देता है। माइट भी उसने ऐसा इसलिए किया होगा ताकि डीमन उसकी बॉडी को पजेस ना कर ले। खैर, इसके बाद में एनरिक उन्हीं कपल के घर में जाता है जहाँ पर थोड़ी देर पहले कसेलिया थी। यहाँ पर उन कपल के सर के अंदर से काला रंग का कुछ निकल रहा था और एनरिक को पता चलता है कि कसेलिया ने दोनों को पजेस कर लिया है तो एनरिक इन दोनों का भी गला काट देता है। जिसके बाद में एनरिक उसी बिल्डिंग में जाता है जहाँ पर थोड़ी देर पहले कसेलिया पहुँची थी और वहाँ पर वो उसके अंदर के डीमन को भगाने के लिए एग्जॉर्सिज्म करने की कोशिश करता है, लेकिन कसेलिया के अंदर से वो डीमन बाहर निकलकर एनरिक का सर धड़ से अलग कर देता है, जिसके बाद में कसेलिया बहुत डर जाती है और बाहर भाग जाती है, जहाँ पर उसको मार्टिन का शू मिलता है। अब कसेलिया को सारी बात याद आ जाती है कि पिछले दिन जब मार्टिन का शू मिला था तब मार्टिन भी बेहोशी की हालत में था, लेकिन वहाँ पर वो डीमन आ जाता है तो कसेलिया मार्टिन को बचाने के लिए क्लोजेट में बंद कर देती है उसको।
इधर डीमन कसेलिया पर हमला करके उसका सारा खून पी जाता है और उसके अंदर अपना काला खून डाल देता है, यानी कि वो उसको अच्छे से पजेस कर लेता है। जिसके बाद में कसेलिया भी डीमन बन जाती है और डीमन के जाने के बाद में मार्टिन उसके पास में आता है तो कसेलिया उसको मार देती है, यानी कि ये डीमन जो था काट काट कर सबको पजेस कर रहा था। खैर उसके बाद में ऑफिसर वेंचुरा को दिखाया जाता है जो कि कसेलिया का पीछा करके यहाँ पर पहुंच गए थे, जिसके बाद में उनको यहाँ पर मार्टिन दिखाई देता है जो कि अचानक ही आंखें खोल लेता है और कसेलिया अपने डिमोनिक रूप में ऑफिसर पर हमला कर देती है और बूम, ये मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है। तो दोस्तों ये थी on the third day movie की कहानी। उम्मीद करता हूं कि आपको ये कॉन्सेप्ट पसंद आया होगा। सो बेसिकली ये जो डीमन था वो एक बॉक्स के अंदर था और एनरिक उस डीमन को लेकर किसी बढ़िया से चर्च या फिर वेटिकन में जा रहा होगा ताकि उसको डिस्पोज ऑफ किया जा सके, क्योंकि ये डीमन किसी को भी पजेस कर सकता है और जिस किसी को भी ये काटेगा वो यहाँ पर इसी तरह का डीमन बन जाएगा, जिस तरह से यहाँ पर ये सभी लोग बन गए थे, जैसे कि कसेलिया, मार्टिन और बाकी जितने भी लोगों को यहाँ पर उसने काटा था। और यही रीजन था कि एनरिक सबकी मुंडियां काट रहा था और उसने इसलिए ही लूसिया की बॉडी को भी जला दिया था, क्योंकि वो समझ गया था कि वो खून उसका नहीं था और डीमन ने उसको काटा है। तो दोस्तों ये थी on the third day movie की कहानी और इसका नाम शायद से इसलिए ऐसा रखा गया है क्योंकि थर्ड डे के ही दिन ये डीमन काफी ज्यादा हावी हो जाता है। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये पसंद आई होगी। पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि यहाँ पर ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस आती ही रहती हैं। तो मैं आप सबको मिलता हूँ अगली वीडियो के साथ में, तब तक के लिए।